हेलो वीरन दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग। भारतीय डायनामिक्स लिमिटेड दोस्तों यहाँ पर BDL की तरफ से ITI की एक नई भर्ती आई है। दोस्तों इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी है, कौन सा पोस्ट है। दोस्तों पूरी डिटेल बताएंगे इस वीडियो में, तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को फुल वॉच करना। चैनल पर दोस्तों नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलो दोस्तों हम बात करते हैं, आगे देखते हैं वैकेंसी कौन सी है। दोस्तों यहाँ पर ये मिनी रत्न कैटेगरी वन है, पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइज है, जो कि दोस्तों यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तर में ये इस्टेब्लिश हुआ था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का दोस्तों अंडर में ये भर्ती आती, ये कंपनी आती है और उसी दोस्तों तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। दोस्तों यहाँ पर टोटल जो पोस्ट है वो कौन-कौन से किस किस पोस्ट के लिए है, देखिए प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए है, प्रोजेक्ट ऑफिसर है, project diploma assistant, project trade assistant. दोस्तों यहाँ पर ये ITI छात्रों के लिए है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट ये भी ITI के लिए है, प्रोजेक्ट ऑफिस असिस्टेंट ये भी ITI छात्रों के लिए है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर जिन लोगों को प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट इंजीनियर इंटरेस्टेड होंगे वो मैकेनिकल से बीटेक एलिजिबल होंगे। प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट ये डिप्लोमा वालों के लिए है, हम आगे कंप्लीट बात करेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं जो प्रोजेक्ट इंजीनियर है ये मैकेनिकल्स होना चाहिए, एक पोस्ट है। इंटरव्यू के लिए दोस्तों यहाँ पर सत्रह तारीख को जाना है सभी पोस्ट के लिए, और पांच पोस्ट हैं। मैकेनिक इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए एक पोस्ट है, तीन पोस्ट, पोस्ट यहाँ पर प्रोजेक्ट ऑफिसर के लिए है। अलग-अलग क्वालिफिकेशन भी नीचे दिया गया, आप देख लेना। प्रोजेक्ट मैकेनिकल के लिए इकतीस पोस्ट है, project engineer mechanical, place of the work BDL Kanchabagh unit Hyderabad के लिए है। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ पर बाईस पोस्ट हैं, सात पोस्ट इलेक्ट्रिकल के लिए, कंप्यूटर के लिए दो पोस्ट है, बाकी सब यहाँ पर एक एक पोस्ट है। जो एड्रेस है यहाँ पर सैटरडे को है, सत्रह फरवरी को दिया गया है। Bharat Dynamics Limited, Kanchabagh, Hyderabad, T S near to Midhani bus report bus depot. Total अड़सठ पोस्ट ऊपर है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये पोस्ट फिर दिया गया है, ये पोस्ट है। आगे देखते हैं यहाँ पर ITI छात्रों के लिए यहाँ पर क्या पोस्ट है, ठीक है, और उसी हिसाब से दोस्तों हम बताएंगे आपको कि ITI छात्रों के लिए क्या पोस्ट है। ये डिप्लोमा के लिए है। ITI के लिए दोस्तों यहाँ पर प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट ही ये है। आ, इसके बाद नीचे यहाँ पर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ट्रेड वाला, ठीक है, ट्रेड वाला जो है आपके लिए है। और थोड़ा सा नीचे आते हैं, हाँ दोस्तों ये है आपका, देख लीजिए ये यहाँ शुरू होता है। प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट फीटर के लिए है, अगर आपने फीटर किया ITI से, अब फीटर से ITI किया है, या तो project trade assistant radio mechanic, अगर रेडियो से किया है तो छः पोस्ट और पाँच पोस्ट हो गया। प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट फीटर से किया है तो छः पोस्ट है। प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पर दो पोस्ट है और टोटल उन्नीस पोस्ट है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर है प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट फीटर के लिए। भाई फीटर वालों के लिए यहाँ पर काफ़ी मौका मिला है। इसके बाद फिर नीचे यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन के लिए भी है, इलेक्ट्रीशियन हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, फीटर हो गया, इनके लिए भी छः पोस्ट यहाँ पर दिया गया है। और ये सब के लिए यहाँ पर ये बगल में एड्रेस आप लोग देख लेना, इसी एड्रेस पे आपको जो है रिपोर्ट करना जा करके इंटरव्यू, ठीक है। इंटरव्यू के लिए डिप्लोमा वाले भी देख लेना, छात्र जो डिप्लोमा वाले हैं वो भी इस एड्रेस पे आप लोग देख लेना, बगल में जो एड्रेस दिख रहा है इस एड्रेस पे वीडियो को आप लोग रोक करके भी देख सकते हैं, ये सारा चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। इधर देखेंगे यहाँ पर ट्रेड असिस्टेंट फीटर, थोड़ा सा ऊपर देखेंगे, ये देखिए पचपन पोस्ट आया है, ठीक है। ये BDL के लिए है, फीटर के लिए है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए है, टर्नल के लिए, मैकेनिकल, वेल्डर, प्लानिंग, इलेक्ट्रीशियन, सात पोस्ट दिया है यहाँ पर। Dry millwright, diesel mechanic, refrigeration, air conditioner, plumber, ये सभी दिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर चलिए अब आगे बात करते हैं क्वालिफिकेशन को लेकर के, ठीक है। देखिए प्रोजेक्ट ट्रेड के लिए यहाँ पर तिरासी वैकेंसीज टोटल है IT छात्रों के लिए, जो कि यहाँ पर तिरासी में जो है इकतालीस जनरल का है, ई डब्ल्यू एस का आठ है, N C L O B C का सोलह है, एस सी का बारह है, एस टी का छः है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आएंगे, अट्ठाईस साल दिया है, ठीक है, अट्ठाईस साल आपको होना चाहिए इस डेट के हिसाब से। एस सी एस टी को पाँच साल मिला है उम्र में छूट, पाँच साल और तीन साल फॉर ओ बी सी को, पाँच साल पी डब्ल्यू डी को, ठीक है। और दोस्तों नीचे आएंगे, बस यहाँ पर आगे फिनिश है, हम क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर B B tech four year, M E M tech course element, ये सभी एलिजिबल है इसमें, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं आगे और नीचे आएंगे दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं डायरेक्ट यहाँ पर IT छात्रों के लिए ट्रेड वाला। देखिए यहाँ पर हम आ गए हैं ट्रेड के लिए। यहाँ पर ITI in relevant field fitter में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रीशियन में, मैकेनिकल टर्नर में, ये सभी में आपका अगर ITI है तो आप लोग इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। ये दोस्तों आपका कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, एक्सपीरियंस मैटर करेगा इसमें, ठीक है। एक्सपीरियंस क्या होना चाहिए, कैंडिडेट सिलेक्टेड या अपॉइंटेड होना चाहिए, या फिर presently through presently working as project engineer में तुरंत या फिर काम करना चाहिए, या प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट में या फिर ट्रेड असिस्टेंट में काम करते रहना चाहिए।
अगर आप लोग BDL में काम कर रहे हैं पहले से या फिर वहाँ से एक्सपीरियंस है तो आप लोग एलिजिबल नहीं हैं। देखिए यहाँ पर पहले एक साल के लिए आपका रहेगा कॉन्ट्रैक्ट में, आपका एक्सपीरियंस देख करके या फिर आपका जो लर्निंग कैपेसिटी देख करके फिर चार साल के लिए इसको बढ़ा दिया जाएगा। जो सैलरी की बात करें यहाँ पर जो ITI के छात्रों के लिए है, यहाँ पर फर्स्ट ईयर में तेईस हज़ार मिलेगा, सेकेंड ईयर में चौबीस हज़ार और थर्ड ईयर में छब्बीस हज़ार, फोर्थ ईयर में सत्ताईस से साढ़े सत्ताईस हज़ार। और इसके बाद दस हज़ार रुपये आपको अलाउंस भत्ता वगैरह मिलेगा। मतलब कुल मिलाकर के अड़तीस उनतालीस हज़ार रुपये आपको मिलने वाला है ITI छात्रों के लिए। और जो बीटेक में है दोस्तों यहाँ पर, सॉरी, जो ITI के छात्र हैं वहाँ पर ये फोर्थ ईयर तक, अगर स्टार्टिंग में फर्स्ट ईयर देखेंगे तो तीस से पैंतीस हज़ार मिलेगा स्टार्टिंग फर्स्ट ईयर में, और लास्ट ईयर में पैंतीस से उनतालीस हज़ार, ठीक है। और जो बीटेक वाले हैं वो फर्स्ट ईयर में चालीस हज़ार तक मिलेगा स्टार्ट होगा और फोर्थ ईयर तक जा कर के पचास हज़ार, ठीक है। ये है आपका सैलरी स्ट्रक्चर। रिजर्वेशन पॉलिसी वगैरह सब कुछ दिया गया है। आपका वेबसाइट दिखा देता हूँ, ये है W W W dot B D L India dot in. इस पर आपको क्लिक करेंगे, आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ऑनलाइन तीन सौ रुपये यहाँ पर है प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए है, ITI के लिए दो सौ रुपया है, ठीक है। और जो मैंने बताया है सभी अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड करके आप लोग इंटरव्यू के लिए जो है आइए, रजिस्ट्रेशन करके स्लिप भी लेकर आइए, साथ में Aadhaar card, PAN card, twelve, diploma, B S C, B tech, X Y Z जो भी है सब कुछ आप लोग लेकर के आइए, ठीक है। इंटरव्यू डेट दोस्तों यहाँ पर सत्रह तारीख को है, अठारह तारीख को है, ठीक है। सत्रह तारीख को डेट किसका है यहाँ पर है, देखिए प्रोजेक्ट इंजीनियर का है, अठारह तारीख को किसका है, ट्रेड वालों का, ITI वालों का, बाकी डिप्लोमा वालों का भी। स्थान कहाँ पर रहेगा, BDL Kanchan Bagh, Hyderabad, Telangana state, ठीक है। और for vacancy of unit office, ये आपका कॉर्पोरेट एड्रेस है, ठीक है। बाकी इसमें दोस्तों यहाँ पर कुछ दिया नहीं है, डेट अलग अलग है, आप लोग देख लेना। ये जो है अलग अलग डेट के हिसाब से ये दिया गया है। बाकी दोस्तों यहाँ पर क्राइटेरिया जो पचहत्तर नंबर है आपका जो है ये ये आपका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस पे है। बाकी दस परसेंट आपका जो है अलग से दिया जाएगा, पंद्रह मार्क्स से मतलब टोटल आपको शॉर्टलिस्ट की जाएगी इंटरव्यू मार्क्स से पंद्रह नंबर। दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। आप लोग ITI कर दीजिए, ITI किए हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर दो, ठीक है। गूगल में डालो आप लोग BDL वैकेंसी या फिर इसको सर्च करो, बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे आपको, ठीक है। जय हिंद।